प्यारे साथियों, इस वीडियो को आप ध्यान से देख लेना। जो SSO ID में कल एक नया और अपडेट कर दिया गया है। अब आप सभी कैंडिडेट अपने घर बैठे फॉर्म को भर सकते हो, ठीक है ना। चाहे आपका फॉर्म वेरीफाई हो, चाहे अप्रूव हो, चाहे सबमिट हो, चाहे आपने कोई भी कोर्स किया हो या नहीं किया हो, ठीक है ना। उससे पहले क्या था, जिसने वही प्रोफेशनल कोर्स कर रखा था वही कैंडिडेट भर सकते थे। अब आप सभी कैंडिडेट भर सकते हैं, ठीक है। देखो भाई, मैं आपको पहले भर के दिखाऊंगा कैसे कैसे आपको भरना है, ठीक है। देखो दोस्तों, जब आप SSO ID पर जाओगे, देखो पहले तो देखना ये मैसेज है, ये सभी के पास आया, ठीक है ना, सभी के पास, और सभी को ये भरना है। और मैं ये भी बताऊंगा कि पहले पहले किसी यदि आपने ईमेल कर दिया है या डॉक्यूमेंट जमा करा दी है कार्यालय में, क्या आपको भी भरना है या नहीं भरना है, ठीक है। अच्छा देखो दोस्तों, जब आप जैसे ही SSO ID को ओपन करोगे, ठीक है ना, तो आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन दिखाई देगा। देखो इसमें सबसे पहले ऊपर लिखा हुआ है राजस्थान मुख्यमंत्री युवा संबल योजना 2021, ठीक है। नीचे है क्या आप तकनीकी रूप से योग्य है। देखो भाई, तकनीकी का मतलब होता है कोई भी आपने ऐसा प्रोफेशनल क्या कोई कोर्स कर रखा है, जैसे भाई RCIT है, BEd है, BSTC है, पॉलिटेक्निक है या IIT, यदि आपने किया हुआ है तो इसमें यस कर देना, ठीक है। और यदि मान लो आपने कोई भी कोर्स नहीं किया हुआ है प्रोफेशनल, यदि आपने बी वो सॉरी ये एम ए एम ए कर रखी है, BA कर रखी है, BSc कर रखी है, MSc कर रखी है, एम कॉम कर रखी है, ठीक है, तब तो आपको इसमें नो करना है, ठीक है। ध्यान रखना, मैं एक बार पुनः समझा देता हूँ। यदि आपके पास प्रोफेशनल कोर्स कर रखा है तो इसमें यस करना, यदि आपने नहीं कर रखा है तो नो करना, ठीक है ना। जैसे आप यस करोगे तो आपके सामने अलग प्रकार का एक फॉर्मेट ओपन हो जाएगा, जिसमें आपका RCIT दिखाई देगा, MBA दिखाई देगा, BBA दिखाई देगा, IIT दिखाई देगा, पॉलिटेक्निक दिखाई देगा, अदर दिखाई देगा, ठीक है ना। जो भी आपके पास होगा उसको टिक कर देना, ठीक है ना। और जैसे टिक करोगे तो आपके सामने अगला ऑप्शन इसमें ये आ जाएगा कि भाई आपका कोर्स का कौन सा नाम है, इसमें आप यहाँ भर देना। जैसे भाई RCIT है तो RCIT भर देना, ठीक है। और भाई आपकी कॉलेज का नेम है वो यहाँ भर देना, ठीक है ना। जिस कॉलेज से आपने की है वो आपके डिप्लोमा में सब कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। अगला ऑप्शन आ जाएगा कि भाई कोर्स समाप्ति का वर्ष, किस साल को आपको डिप्लोमा मिला था वो आपके डिप्लोमा में लिखा हुआ है, 2020 है, 2021 कुछ भी, ठीक है। उसके बाद आए पास आएगा कोर्स सर्टिफिकेट अपलोड करें, यहाँ सबसे बड़ी समस्या आ रही है, ठीक है। देखो जो आपका डिप्लोमा है उसकी फ़ोटो लेकर उसको PDF में बदल लेना है, ठीक है ना, फिर उसको यहाँ अपलोड कर देना।
ठीक है। जैसे अपलोड करोगे तो नीचे ऑप्शन दिखाई देगा, उसमें लिखा हुआ है दिनांक 1 जनवरी 2021 से berojgari Bhatta जारी रखने पाने के लिए किसी भी सरकारी विभाग में प्रति इंटर्नशिप की जानी अनिवार्य है, क्या आप इसके लिए सहमत हैं? बिल्कुल इसमें यस करना है, ठीक है। अच्छा, ये तो रही किसके लिए, जिसने भाई प्रोफेशनल कोर्स कर रखा है, ठीक है ना। अच्छा, जैसे इसमें भाई आप यस कर दोगे, नीचे आएगा एक्सेप्ट, इसको ओके कर देना। जैसे आप ओके कर दोगे तो साथियों आपका फॉर्म इस प्रकार से आ जाएगा कि आपका फॉर्म सफलतापूर्वक हो गया है, ठीक है। और जो आपका डॉक्यूमेंट भाई मिस्टेक हो जाती है, ठीक है ना, वो अपलोड नहीं होता है, आप पीडीएफ में नहीं बदलते हो, तो इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। तो आप उसको पीडीएफ में बदल के अपलोड कर दे, एक मिनट का काम है। दूसरा बड़ा सवाल ये आता है कि भाई आपके पास कोई भी प्रोफेशनल कोर्स नहीं है, ठीक है ना, आपने M A, B A, B S C, B com कर रखी है, ठीक है ना, तो भी आपको इसको जैसे आप भरते जाओगे इसमें ऑप्शन आते जाएंगे, ठीक है ना, उसको आप भर देना। ये सबसे बड़ी समस्या की है कि हमने पहले ईमेल कर दिया, तो क्या हमें, हमने पहले मैसेज कर दिया, हमने रोजगार कार्यालय जाके डॉक्यूमेंट जमा करा दिए, और काफ़ी साथी ये करें कि हमने नो कर दिया। देखो भाई, आपने डॉक्यूमेंट जमा करा दिए, ईमेल कर दिया, तो भी आपके ऊपर डिपेंड, आप भर सकते हो या नहीं भर सकते हो, ठीक है ना। आपकी इच्छा है, आप चाहे तो भर सकते हो, नहीं चाहे तो नहीं भर सकते हो। देखो ये मैसेज इसलिए भेजा गया है क्योंकि काफ़ी साथी पहले फॉर्म नहीं भर पाए थे, ठीक है ना। तो जिन साथियों ने पहले डॉक्यूमेंट जमा कर, करा दी हैं तो उनको बिल्कुल भी भरने की आवश्यकता नहीं है। जिसने ईमेल कर दिया था और ईमेल सफलतापूर्वक हो चुका है तो भी आपको भरने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन काफ़ी साथी ये कह रहे हैं कि हमारा, हमारा यहाँ पर गलती से नो हो गया है। देखो साथियों, यदि आपने गलती से नो हो गया है ना, तो फिर आप ऐसा करें, रोजगार कार्यालय जाएं और आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसमें आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, मात्र एक मिनट का काम है। यदि आप मोबाइल से नहीं भर पा रहे हैं तो ई मित्र पे जाना, उसको आपकी लॉगिन आईडी और आपके पासवर्ड बता देना और SSO ID पर वो जैसे ओपन होगा आपका फॉर्म दिखाई देगा, ठीक है ना। यदि आप भर पाने में सक्षम हैं तभी भरे, नहीं भर पाते हैं तो फिर ई मित्र पे चला जाना, तीस चालीस रुपये आपके लगेंगे ई मित्र वाले के, ठीक है ना। आपका फॉर्म एक मिनट में सफलतापूर्वक हो जाएगा, ठीक है। और मुझे विश्वास है कि आपको ये पूर्ण रूप से जानकारी से आप संतुष्ट हुए होंगे। यदि मान लो फिर भी आपको समझ में नहीं आता है तो आप ज़रूर कॉल कर सकते हो, आपकी ज़रूर हेल्प की जाएगी, ठीक है। तो धन्यवाद।